प्रोड़क्ट अफ रामूज एस फाइव यह अगो विट इस एस नाइन यह लाटर इस फिफ्टीन विप्टू फाइंद रामूज प्रेजेंट एस तो लेट रामूज एस भी x years ठीक है तो मैं उसका age प्रेजन्ट में x years रजूम कर रहा हूँ ठीक है तो उसका age 5 years later क्या हो जाएगा? x plus. 5 years ago क्या हो जाएगा 5 years ago Ramu का age होगा x minus 5 और his age 9 years later तो 9 years age उसका age क्या हो जाएगा x plus 9 इन दोनों का product 15 दे रखाए ठीक है तो x minus 5 into x plus 9 ये दे रखाए हमें 15 ठीक है अब ऐसे multiply कर लेता हूँ तो x square ठीक है minus 5x ठीक है plus 9x minus 45 is equal to 15 ठीक है imply that x square ये क्या हो जाएगा plus 4x और minus क्या हो जाएगा minus 15 निदर आ जाएगा तो ये minus 60 is equal to 0 तो this is a quadratic equation अब मुझे x की value निकालनी है तो मुझे इसके roots निकालने होंगे ठीक है तो imply that अब मैं क्या करता हूँ मैं इस polynomial को ये वाले polynomial को जाएगे चस्पे उसे मैं factorize करता हूँ ठीक है तो x square plus 10x minus 6x minus 60 is equal to 0 मैंने 4x को 10x minus 6x क्यों लिखा क्योंकि एक तो इनका जो मैं sum करूँगा तो ये 4x आएगा और इनके coefficients को जो मैं multiply करूँगा तो मुझे ये constant term जो minus 60 है वो आ जाएगा इसलिए मैंने 4x को 10x minus 6x में break कर लिया ठीक है हम x को यहां से common ले लेता हूँ इन दोनों term में से x को मैंने common ले लिया तो क्या बचेगा अंदर x plus 10 ठीक है और यहां मैंने minus 6 को common लिया तो अंदर क्या बचेगा x plus 10 is equal to 0 ठीक है implied at x minus 6 into x plus 10 equal to 0 ठीक है अब यहां से मैं यह किया सकता हूँ कि या तो यह 0 होगा या तो यह 0 होगा और तो x के क्या roots आ जाएंगे x is equal to 6 और minus 10 ठीक है 2 roots आ गया 6 and minus 10 ठीक है तो अब देखो x क्या है x तो रामू का एस को represent कर रहा है represent एस को ठीक है x को मैंने क्या था रामू ज एस ठीक है तो x तो एस तो कभी negative नहीं होगा मतलब minus 10 ठीक है तो यहां से cancel होगा मतलब x की value 6 आ गए तो रामू की present एस क्या हो गए रामू ज प्रेजेंट एस is equal to 6 years ओक है this is our answer अगाइड़ इसक्या है